हेलो एवरीवन, जैसे कि आपको अपने स्क्रीन पे क्वेश्चन दिख रहा है, हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चलिए उससे पहले हम इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन में हमारे पास क्या दिया गया है, थ्री मल्टीप्लाई फोर जो कि हमारे पास इक्वल दिया गया है वन हंड्रेड ट्वेंटी वन के। नेक्स्ट फोर मल्टीप्लाई टू जो कि हमारे पास इक्वल दिया गया है फोर्टी नाइन के। नेक्स्ट फाइव मल्टीप्लाई टू जो कि हमारे पास इक्वल दिया गया है एटी वन के। और लास्ट में हमें इस क्वेश्चन में क्या फाइंड करना है, फोर मल्टीप्लाई फोर किस चीज के इक्वल होगा, ये हमें इस क्वेश्चन में फाइंड करना है। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैं आपको दस सेकंड्स दे देता हूं। अगर आप इन दस सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल देते हैं तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। चलिए आपका समय शुरू होता है अब। अगर आपने इन दस सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल दिया है तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन में हमारे पास क्या दिया गया है, थ्री मल्टीप्लाई फोर जो कि हमारे पास इक्वल होता है ट्वेल्व के, और हमें यहाँ पे इक्वल दिया गया है वन हंड्रेड ट्वेंटी वन के इक्वल दिया गया है। नेक्स्ट फोर मल्टीप्लाई टू जो कि हमारे पास इक्वल होता है एट के, बट यहाँ पे इक्वल दिया गया है फोर्टी नाइन के इक्वल दिया गया है। नेक्स्ट फाइव मल्टीप्लाई टू जो कि हमारे पास इक्वल होता है टेन के, और यहाँ पे हमारे पास इक्वल दिया गया है एटी वन के इक्वल दिया गया है। नेक्स्ट फोर मल्टीप्लाई फोर जो कि हमारे पास इक्वल होता है सिक्सटीन के, और हमें बताना है कि यहाँ पे क्वेश्चन मार्क्स की जगह यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा। अगर आप इस क्वेश्चन को सिंपली देखोगे तो हमारे पास यहाँ पे क्या पैटर्न बनता है, जब आप इस क्वेश्चन में थ्री मल्टीप्लाई फोर करोगे जो कि हमारे पास इक्वल होता है ट्वेल्व के, अगर आप ट्वेल्व में माइनस वन जो कि हमारे पास इक्वल होता है इलेवन के, और इलेवन का स्क्वायर हमारे पास इक्वल होता है वन हंड्रेड ट्वेंटी वन के इक्वल होता है। यानी कि हमें इन दोनों नंबर को पहले मल्टीप्लाई कर देना है, उसके बाद माइनस वन कर देना है। जो भी आपके पास सम आ रहा है उससे हमें क्या करना है, उसका हमें लेना है यहाँ पे स्क्वायर। नेक्स्ट में भी हम यही फॉर्मूला यूज करके देख लेते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, फोर मल्टीप्लाई टू जो कि हमारे पास इक्वल होता है एट के, और हमें माइनस करना है वन, एट माइनस वन जो कि हमारे पास होता है सेवन, और हमें सेवन का लेना है स्क्वायर। सेवन का स्क्वायर हमारे पास इक्वल होता है फोर्टी नाइन के इक्वल होता है। उसी तरह नेक्स्ट में हमारे पास क्या होगा, फाइव मल्टीप्लाई टू जो कि हमारे पास इक्वल होता है टेन के, और टेन में हमें माइनस करना है वन जो कि हमारे पास होता है नाइन, और नाइन का स्क्वायर हमारे पास इक्वल होता है एटी वन के इक्वल होता है, जो कि आपको अपने स्क्रीन पे यहाँ पे दिख रहा है। उसी तरह लास्ट में भी हमारे पास क्या होगा, फोर मल्टीप्लाई फोर जो कि हमारे पास इक्वल होता है सिक्सटीन के, और हमें यहाँ पे क्या करना है माइनस वन जो कि हमारे पास इक्वल होगा सिक्सटीन माइनस वन जो कि हमारे पास होगा फिफ्टीन, और हमें यहाँ पे क्या करना है फिफ्टीन का स्क्वायर लेना है। फिफ्टीन का स्क्वायर जो कि हमारे पास इक्वल होता है 225 के इक्वल होता है। यानी कि जहां पे आपको क्वेश्चन मार्क्स दिख रहे हैं वहां पे हमारे पास क्या आएगा, 225 आएगा। अगर आपने पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया है तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं।